बिहार बोर्ड से मैट्रिक इंटर के जितने भी स्टूडेंट 2022 में एग्जाम देने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट का सेंटअप परीक्षा का डेट इंटर वाले स्टूडेंट का निर्धारित कर दिया गया है। इस वीडियो के अंतर्गत हम जानेंगे कि सेंटअप परीक्षा का आप लोग को एग्जाम का शेड्यूल कब जारी किया जाएगा और सेंटअप परीक्षा का एडमिट कार्ड कब कैसे आप लोग को डाउनलोड करना होगा और कब जारी किया जा रहा है। साथ ही साथ आप लोग को सेंटअप परीक्षा का पैटर्न किस तरीका से रहेगा, एग्जाम प्रश्नों का पैटर्न कैसा रहेगा, उस पर मैं इस वीडियो के अंतर्गत आप लोग को चर्चा करने वाला हूँ। तो जो भी स्टूडेंट या तो स्टूडेंट टेंथ का हो या ट्वेल्थ के, दोनों स्टूडेंट के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर बात करिएगा, तभी आप लोग के लिए फायदेमंद होगा। सबसे पहले आप लोग को इंटर वाले स्टूडेंट का आप लोग को उन्नीस अक्टूबर से सभी स्टूडेंट का सेंटर परीक्षा प्रारंभ किया जा रहा है। आप लोग को साइंस और कॉमर्स जिस भी फैकल्टी से आपका एडमिशन है सभी स्टूडेंट के लिए। अब यहाँ पर आप लोग को मन में सवाल होगा कि सेंटर परीक्षा तो मेरा उन्नीस तारीख से स्टार्ट हो रहा है, किस दिन कौन सा सब्जेक्ट का आपका एग्जाम होगा। उसके लिए आप लोग को बिहार बोर्ड बोला है कि परीक्षा का शेड्यूल भी बहुत जल्द आप लोग को जारी किया जाएगा, यानी जो आपका एग्जाम होगा उसका आप लोग को शेड्यूल, सेंटर परीक्षा का एग्जाम का आप लोग को शेड्यूल भी बिहार बोर्ड के द्वारा बहुत जल्द ही आप लोग को जारी किया जाएगा। साथ ही साथ आप लोग को बोर्ड के द्वारा बताया गया था अक्टूबर के दूसरे सप्ताह में आप लोग को प्रश्न पत्र भेजने की प्रक्रिया शुरू किया जाएगा। इसकी बिहार बोर्ड के द्वारा ऑफिशियली जानकारी भी दिया गया था कि सभी आप लोग को स्कूल और कॉलेज को आप लोग के जिला कार्यालय में उन्नीस अक्टूबर से ग्यारह अक्टूबर तक सभी स्कूल आप लोग को कॉलेज में बांटने का निर्देश जिला कार्यालय में दिया गया है। साथ ही साथ आप लोग को अठारह से उन्नीस तक सभी आप लोग को स्कूल में पहुंच जाएगा क्वेश्चन आंसर सेंटर परीक्षा का। साथ ही साथ आप यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट का मन में सवाल रहता है कि सेंटर परीक्षा देना अनिवार्य होगा, तो आपको पिछले वीडियो में भी मैं बताया था कि सेंटर परीक्षा में सभी स्टूडेंट को देना अनिवार्य होगा और साथ ही साथ आप लोग को पास भी करना अनिवार्य होगा। अगर आप सेंटर परीक्षा में पास नहीं करते हैं तो ऐसे में आप लोग को परीक्षा फॉर्म जो भरा रहा है उसका एडमिट कार्ड आप लोग को जारी नहीं किया जाएगा और ऐसे फाइनल एग्जाम से आप वंचित हो सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग को शेड्यूल की बात किया जाए तो शेड्यूल आप लोग को जो है मैं बता रहा हूँ ये पिछले साल का शेड्यूल है। सभी स्टूडेंट का सेंटअप जो परीक्षा ली गई थी वो पिछले साल आप लोग को दो पालियों में लिया गया था, प्रथम पाली और सेकंड पाली। देख सकते हैं आप लोग को प्रथम पाली और द्वितीय पाली। इस बार भी आप लोग को सेंटअप परीक्षा जो लेगा सेम इसी अथॉरिटी के अनुसार आप लोग को लिया जाएगा, जिस तरीका से पिछले साल अनुसार आप लोग को लिया गया था सेम इसी तरीका से इस बार भी आप लोग को लिया जाएगा। इस बार आप लोग को उन्नीस अक्टूबर से प्रारंभ था और पिछले साल आप लोग को चौदह अक्टूबर से ही सभी स्टूडेंट का परीक्षा प्रारंभ सेंटर परीक्षा का कर दिया गया था। तो सेंटर परीक्षा देख सकते हैं आप लोग को भौतिक लिया गया था चौदह को और सेकंड पाली में गणित लिया गया था। तो आप लोग को दोनों आप लोग को द्वितीय दो सेकंड में आप लोग को सीटिंग में एग्जाम होगा और महज आप लोग को सात दिन के अंदर ही सभी स्टूडेंट का आप लोग को सेंटर परीक्षा पूरी तरह से आप लोग को कंप्लीट कर लिया जाएगा, साइंस और कॉमर्स दोनों स्टूडेंट का आप लोग को सभी का। साथ ही साथ आप लोग को प्रश्न भी बिहार बोर्ड के द्वारा इस बार आप लोग को भेजा जाएगा, उसकी भी आप लोग को जानकारी हम दे दिए हैं। और यहाँ पर आप लोग को बात कर लेता हूँ कि सेंटर परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड भी बिहार बोर्ड के द्वारा बहुत जल्द ही यहाँ पर आप लोग को जारी किया जाएगा, क्योंकि सेंटर परीक्षा आप लोग को किस दिन कौन सा सब्जेक्ट का एग्जाम होगा उसका शेड्यूल भी देगा और एडमिट कार्ड पर आप लोग को बता दिया जाएगा कि इस दिन का सभी स्टूडेंट का एग्जाम होगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट का मन में सवाल होगा कि एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा तो क्या आप लोग को सेंटर कहाँ रहेगा, तो आप लोग को सेंटर जो सभी स्टूडेंट का रहेगा होम सेंटर रहेगा, यानी जहाँ पर आपका एडमिशन है उसी स्कूल कॉलेज में आपका सेंटर परीक्षा आप लोग को लिया जाएगा। जहाँ पर आपका एडमिशन है उसी स्कूल कॉलेज में और उसी स्कूल कॉलेज के आपको गार्डिंग में आपका एग्जाम होगा और बहुत आसानी पैटर्न से आपका एग्जाम होगा। साथ ही साथ सेंटर परीक्षा का जो पास मार्क्स आप लोग रहता है, जो भी इंटर वाले स्टूडेंट का जो भी सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है उसमें आप लोग को इक्कीस मार्क्स लाना होता है और वही जिसमें बिना प्रैक्टिकल है उसमें आप लोग को महज तीस मार्क्स लाकर आप इस सेंटर परीक्षा को आसानी से पास कर सकते हैं। आप बहुत सारे स्टूडेंट का मन में सवाल होगा कि मैट्रिक वाले स्टूडेंट को, तो मैट्रिक वाले भी स्टूडेंट का सेम रहता है। जो आप लोग को साइंस और सोशल साइंस में स्टूडेंट का प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है तो इसमें आप लोग को जो भी सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल रहेगा उसमें आप लोग को चौबीस मार्क्स लाना होगा पास मार्क्स। वही जिसमें आप लोग को प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं होगा उसमें आप लोग को तीस मार्क्स पास मार्क्स आप लोग को लाना रहता है। तो
अब यहाँ पर हम जानेंगे कि सेंटअप परीक्षा का एडमिट कार्ड और शेड्यूल को किस तरीका से आपको डाउनलोड करना होगा अपने मोबाइल में।
सेंटअप एग्जाम का शेड्यूल और एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए अपने मोबाइल को किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आप लोग को सर्च कर लेना है बिहार जानकारी। जिस तरीका से मैं टाइप किया हूँ सेम इसी तरीका से आपको भी टाइप कर लेना है। उसके बाद आप लोग को सर्च वाले पर क्लिक कर देना है। सर्च वाले पर साइड ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पर हिंदी में देखने को मिलेगा बिहार जानकारी। तो इस पर आप लोग को इस वेबसाइट पर सिंपल से आप लोग को आ जाना है। यहाँ पर आइएगा तो फिर से नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। बिहार जानकारी का ऑफिशियल पेज है जो पूरी तरह से ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पर आप लोग को एक पोस्ट देखने को मिलेगा जिसमें आप लोग को बिहार बोर्ड ट्वेल्थ आप लोग को सेंटअप परीक्षा कार्यक्रम डाउनलोड करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस पर आप लोग को सिंपल से क्लिक कर देना है। इस पर आप क्लिक करिएगा तो ऐड आएगा, तो ऐड को सिंपल से आप लोग को क्लोज कर लेना है, यहाँ से बंद कर देना है। उसके बाद आप लोग को नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर पूरे डिटेल्स आप लोग को बताइए कैसे एग्जाम होगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, क्वेश्चन कैसा आएगा, पूरा प्रोसेस यहाँ पर आप लोग को बताई गई है। तो नीचे स्क्रॉल करिएगा आप लोग को और नीचे स्क्रॉल करके आ जाइएगा और उसके बाद आने के बाद आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन और साथ ही साथ आप लोग को यहाँ पर आप लोग को सेंटअप एग्जाम का रूटीन भी डाउनलोड करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो फिलहाल अभी बिहार बोर्ड के द्वारा सेंटअप परीक्षा का रूटीन और एडमिट कार्ड को जारी नहीं किया गया है। जैसे ही आप लोग को जारी किया जाता है तो यहाँ पर आप लोग को लिंक अवेलेबल हो जाएगा और यहाँ से आप आसानी से आकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग जान सकें।